anal fissure, आज हम बात करेंगे बहुत ही सामान्य लेकिन दर्दनाक समस्या जिसे कहते हैं anal fissure, इसके बारे में। anal fissure को आज हम समझेंगे, इसके लक्षणों के बारे में जानेंगे और अगर आपको ये तकलीफ़ है तो किस तरह से आप इस तकलीफ़ से पूरी तरह से ठीक हो सकते हैं, क्या है फार्मूलाज और कौन सी वो बारह ज़बरदस्त टिप्स है, वो भी आज हम इस वीडियो में जानने वाले हैं, इसी के बारे में विस्तार से चर्चा करने वाले हैं। अगर आपको anal fissure है तो ये वीडियो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, इसे अंत तक ज़रूर देखिए और एक-एक बात जो मैं आपको अभी बताने वाला हूँ उसे नोट डाउन कीजिए। नमस्कार, मैं डॉक्टर शीतल टोंगसे बहुत बहुत स्वागत करता हूँ आपका डॉक्टर टोंगसे होमिओपॅथी में। अभी तक अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे बटन है, तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आने वाले नए और अच्छे वीडियो सबसे पहले आप देख सकें। सबसे पहले ये जानिए कि लगभग 60% लोगों में ये तकलीफ़ देखी जाती है, कॉमन समस्या है, काफ़ी लोगों में देखी जाती है। मुख्यतः इसके दो प्रकार होते हैं, एक्यूट और क्रॉनिक। एक्यूट यानी एक अभी-अभी तकलीफ शुरू हुई है और एक डेढ़ महीने के अंदर की तकलीफ, और जब डेढ़ महीने से ज़्यादा वक्त हो जाए तो उसे हम कहते हैं क्रॉनिक fissure. अब ये anal fissure होता क्यों है, इसके कॉमन कारण क्या है? सो मुख्य कारण अगर इसका देखा जाए तो वो है कब्ज़। अगर आपको कंस्टिपेशन है, कब्ज़ की समस्या है, काफ़ी दिनों से ये समस्या आपको है, तो क्या होगा कब्ज़ से? लैट्रिन की जगह पर प्रेशर बनेगा। ऐसा समझिए ये आपकी लैट्रिन की जगह है, यहाँ पे प्रेशर आएगा और प्रेशर आने की वजह से, लैट्रिन हार्ड होने की वजह से ये जो स्किन है ये फट जाएगी, क्रैक्स यहाँ पे आ जाएंगे और इसी को हम कहते हैं anal fissure. अब ये हो गया एक कारण कब्ज़ का होना। अगर आपको दस्त है, बार-बार जाना पड़ रहा है तो भी तकलीफ हो सकती है। प्रेगनेंसी के दौरान, डिलीवरी के वक्त भी ये तकलीफ बढ़ जाती है, या फिर बहुत देर तक आप अगर बैठे रहते हैं इससे भी ये तकलीफ बढ़ सकती है। तो ये हो गए इसके मुख्य कारण। अब अगर किसी कारण से लैट्रिन की जगह पर क्रैक आ जाए तो इसमें क्या तकलीफ आपको हो सकती है? तो सबसे पहले तो दर्द होगा, बहुत ज़्यादा दर्द होगा। लैट्रिन पास करते वक्त, स्टूल पास करते वक्त बहुत ज़्यादा दर्द होगा। ऐसे भी मैंने काफ़ी पेशेंट्स देखे हैं मेरे प्रैक्टिस में जो तीन-तीन घंटे तक नीचे बैठ नहीं पाते, चेयर पे बैठ नहीं पाते, क्योंकि उनको बहुत ज़्यादा पेन रहता है, सीवियर दर्द रहता है। कुछ लोगों में खून निकलता है, खुजली होने लगती है, ईचिंग होती है, एनल एरिया में खुजली होती है। देखिए ये fissure है तो लैट्रिन की जगह पर बहुत ज़्यादा ईचिंग भी वहाँ पे होने लगती है, बैठने में असुविधा होने लगती है। और अगर तकलीफ बढ़ जाए तो फिर मल त्याग करते वक्त कभी-कभी इन्फेक्शन की वजह से भी पस निकल सकता है। सो इस तरह के लक्षण इसमें दिखते हैं। अब अगर आपको ये समस्या है तो क्या करना चाहिए? देखिए, इसको हम पूरी तरह से ठीक कर सकते हैं। सबसे पहले कुछ घरेलू उपाय आप करके देख सकते हैं, इससे अगर आपको कम हो जाए आपकी तकलीफ तो बहुत ही अच्छा, नहीं तो फिर मैं आपको सजेस्ट करूंगा आप होम्योपैथी की मेडिसिन लें। मेरे पास दूर-दूर से पेशेंट आते हैं और पूरी तरह से ठीक हो जाते हैं जिनको क्रॉनिक fissure है।
तो होम्योपैथी में बहुत अच्छी दवाइयाँ हैं, लेकिन खुद के मन से कोई भी मेडिसिन आपने नहीं लेनी चाहिए। अच्छे डॉक्टर से मिलिए, आप मुझसे भी संपर्क कर सकते हैं। मेरा व्हाट्सएप नंबर मैंने नीचे दिया है, आप मुझे व्हाट्सएप कीजिए, मैं आपके सवाल का जवाब दूंगा। अब समझते हैं कुछ ज़बरदस्त घरेलू उपायों के बारे में और उन 12 टिप्स के बारे में जो आप आजमा सकते हैं और ज़्यादातर केसेस में आप घर बैठे ही ठीक हो सकते हैं। टिप नंबर 1, सबसे पहला आपको काम करना है, आपके कब्ज़ को कंट्रोल में लाना है। जैसे मैंने शुरुआत में ही कहा है, कब्ज़ इस बीमारी का सबसे मुख्य कारण है और इसे ठीक करना है। और अब कब्ज़ को हम कैसे ठीक करेंगे? सिंपल सी बात है, आपको आपके डाइट में चेंज करना है। फाइबर्स आपको ज़्यादा से ज़्यादा खाने हैं। आप यूट्यूब पर जाइए, मेरा नाम लिखिए Sital Tongase, S I T A L T O N G A S E, और फिर लिखिए फाइबर, आपको मेरे काफ़ी वीडियोस मिलेंगे। सो फाइबर युक्त डाइट जो है वो आपने लेना चाहिए, इससे आपके डाइजेशन में बहुत अच्छा सुधार हो जाएगा, आपको कब्ज़ की अगर समस्या है तो वो सॉल्व हो जाएगी। दूसरी बात याद रखिए, आपको डिहाइड्रेशन से बचना है और इसीलिए ज़्यादा से ज़्यादा पानी पीना है। ये हो गई सबसे मुख्य टिप। साथ ही फाइबर में आपको हरी पत्तेदार सब्जियां खाइए, फल ज़्यादा से ज़्यादा खाइए, आपका पेट अच्छा रहे, ये सबसे मुख्य इसमें बात होती है। तब आपका डाइजेशन अच्छा होगा, कंस्टिपेशन नहीं होगा, आपकी समस्या ठीक हो जाएगी। टिप नंबर 2, ज़्यादा स्पाइसी या ऑयली खाना आपने अवॉइड करना चाहिए। इन चीज़ों से आपने बचना चाहिए ताकि आपको फिशर की समस्या ना हो। नंबर 3, ज़्यादा देर तक आपको नहीं बैठे रहना है। आजकल जो मैं पेशेंट देखता हूँ, काफ़ी ऐसे लोग हैं जिनका जॉब ही बैठने का है, सिटिंग जॉब है। अगर आप भी बहुत देर तक बैठे रहते हैं तो आपको ये आदत डालनी है, थोड़े थोड़े देर के बाद आप उठिए, थोड़ी देर के लिए चलिए, फिर से काम पे लगिए और पैदल घूमना भी शुरू करिए। टिप नंबर 4, सही हाइजीन बनाए रखना है, अपने प्राइवेट पार्ट्स को अच्छी तरह से साफ करना है। नंबर 5, अगर आपका वज़न ज़्यादा है तो इसे भी आपको कंट्रोल करना चाहिए। ओवरवेट अगर आप हो जाते हैं तो इससे भी फिशर की समस्या बढ़ जाएगी, क्योंकि लैट्रिन की जगह पर प्रेशर आएगा, स्किन फट जाएगी। टिप नंबर 6, एक्सरसाइज करिए। बहुत सारे लोग आजकल की भाग दौड़ की ज़िंदगी में व्यायाम करना भूल गए, काम में बहुत बिजी है। याद रखिए, सबसे पहला आपका काम है अपनी सेहत की तरफ ध्यान देना। सो एक्सरसाइज चालू करिए, रोज़ कम से कम 30 से 40 मिनट तक पैदल चलिए। टिप नंबर 7, बहुत इंपॉर्टेंट बात है, अगर आपको काफ़ी दिनों से तकलीफ है तो डायग्नोसिस करवाइए, डॉक्टर से मिलिए, उनसे चेकअप करवाइए, क्या है क्या नहीं पहले जांच करना ज़रूरी है और फिर ट्रीटमेंट शुरू करिए। आप होम्योपैथिक ट्रीटमेंट ले सकते हैं, होम्योपैथी से ये बीमारी पूरी तरह से ठीक हो सकती है। टिप नंबर 8, गर्म पानी में बैठना, जिसे हम कहते हैं सिट्स बाथ, बहुत ज़रूरी टिप है। आपको क्या करना है, एक टब लीजिए, ये देखिए इस तरह से आप सिट्स बाथ ले सकते हैं। एक टब लीजिए, गर्म गुनगुना पानी उसमें डालिए और उसमें आप थोड़ी देर तक बैठ जाइए। सुबह और शाम आपको दोनों वक्त ये करना है।
इससे क्या होगा, जो आपकी लैट्रिन की जगह है जो सिकुड़ गई है, टाइट हो गई है, काफ़ी लोगों को ये दिक्कत आती है, उनकी लैट्रिन की जगह टाइट हो जाती है, लैट्रिन पास करने में तकलीफ होने लगती है। तो जब आप पानी में बैठेंगे, सिट्स बाथ जब आप लेंगे, तो ये जो जगह है ये मुलायम हो जाएगी और दर्द भी कम हो जाएगा। साथ ही अगर यहाँ पे कोई इन्फेक्शन है तो वो भी कम हो जाएगा। टिप नंबर नाइन, आपके एनल क्षेत्र को, लैट्रिन की जगह को आपने लैट्रिन के बाद ड्राई रखना चाहिए, सूखा रखना चाहिए, क्लीन रखना चाहिए, बहुत इंपॉर्टेंट है। टिप नंबर दस, तीखा खाना, कैफीन, चॉकलेट, शराब और साइट्रस फलों को आपने नहीं लेना चाहिए। जो उत्तेजित करने वाली चीज़ें हैं, उत्तेजित करने वाला खाना है, इससे आपको बचना चाहिए। टिप नंबर ग्यारह, आपको प्रोसेस फूड नहीं खाना है और जिसमें ज़्यादा प्रमाण में फैट्स है, ऐसी चीज़ों को भी आपने अवॉइड करना चाहिए। आपके डाइजेशन के लिए बहुत ज़्यादा डेंजरस ये हो सकता है। आखिरी लेकिन बहुत महत्वपूर्ण टिप है, टेंशन को कम करना। जी हाँ, आए दिन जो मैं काफ़ी पेशेंट्स देखता हूँ उनमें एक मुख्य कारण होता है स्ट्रेस, टेंशन। टेंशन से आपकी बॉडी में इन्फ्लामेशन हो सकता है, लैट्रिन की जगह पर स्वेलिंग आ सकती है और आपका डाइजेशन सुस्त हो सकता है, स्लो हो सकता है और anal fissure जैसी समस्या बढ़ सकती है। पाइल्स, फिशर और फिस्टुला जैसी तकलीफ़ों को बढ़ाने में आजकल जो मुख्य कारण हम देखते हैं वो टेंशन भी होता है और टेंशन से भी ये तकलीफ़ें बढ़ जाती है। सो आशा करता हूँ ये बारह के बारह टिप्स आपके लिए बहुत फ़ायदेमंद साबित होंगे। एक एक चीज़ करके ज़रूर देखिए, अपने डॉक्टर से मिलिए, आप मुझसे भी कांटेक्ट कर सकते हैं। ये वीडियो अगर आपको समझ में आया है, आपके लिए हेल्पफुल लगा है, तो अपने दोस्तों तक भी इसे ज़रूर शेयर कीजिए ताकि जिसे सही में ज़रूरत है उस तक भी ये पहुंच सके। हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए। धन्यवाद।